अंदविश्वास की क्या बात की जाए जितना समझाएंगे मानो उतना ही उपजर रहा है मानने को लोग तयार ही नहीं ये देखिए अंदविश्वास की एक नई और बेशर्मी से भरी कस्वी मासूम बच्चे को गले तक मिट्टी में दफना दिया पच्चे दो रहें लेकिन सुनने वाला कोई नहीं जानकर गुसा भी आएगा और शर्म इन बच्चों को इस तरह से दफनाने वाले कोई और नहीं बल्कि इनहीं के माता पिता जिनने अंधवश्वास के आगे अपने मासूम बच्चों की रूने की आवाज भी नहीं सुनाई थे सूरे गढ़न पर पूरा देश एक तरफ अला गलाग नदियों के किनारे पवित्रस नान के लिए उमड़ा था लेकिन दक्षिन भारत के कला बुर्गी में कुछ माता पिता इस सोच में बैठे थी तो सब कुछ ठीक हो जाएगा बच्चे दिव्यांग है और उन्हें ठीक करने के लिए ये लोग किसी डॉक्टर के पास नहीं बलकि अंद्वेश्वास के चक्कर में पड़े इस गफलत में है कि सूर्ग रहन के दोरान अगर मिट्टी के अंदर बच्चों को गर्दन तक दफना देंगे तो सब ठीक हो जाएगा बच्चे एकदम दोड़ने लगे डॉक्टर के पास क्यूं ले जाएगा बच्चों के माता पिता के दिमाग में ना जाने कौन सा कीड़ा काट गया कि उनने स्वी सदी में आज भी जी रहे हैं आगे बढ़ने का नाम ही नहीं ले रहे और इसका खाम्याजा कौन उठा रहा है ये बच्चे जो रो रहे थे पिलख रहे थे चिला रहे और माबाप महां खड़े सब कुछ देख रहे हैं